Hey guys, this is DK Sonwal and फिर स्वागत है आप सभी का Janhvi Nursing Classes में। और दोस्तों, जैसा कि आपने टाइटल और थंबनेल है वो देख लिया होगा, बहुत इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाला है। आप लास्ट तक जरूर बने रहना ताकि आपसे कोई भी अपडेट है वो मिस ना हो। दोस्तों, ऐसा नहीं है कि आप इस ट्विटर को, इस जो ट्विटर पे ट्वीट किया है आलोक राज जी ने, कि आप इसको नहीं पढ़ सकते या आप इसको नहीं समझ सकते, लेकिन कुछ चीज़ें अनुभव के आधार पर हम आपको शेयर करते हैं तो वो चीज़ें आपसे मिस हो सकती हैं, इसीलिए आप हमारी वीडियोस देखते हैं। अदरवाइज हिंदी में लिखा हुआ है साफ साफ, ये टेबल बनी हुई है, आप भी समझ सकते हो। बट समथिंग जो आपको यहाँ पर इंफॉर्मेटिव जो कंटेंट दिया जाता है वो हम अनुभव के आधार पर देते हैं। तो आप अगर वीडियो स्किप करके देखोगे तो आपसे मिस हो जाएगा, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास में जो बेल आइकन दिख रहा है उसको ऑल पर प्रेस कर ले ताकि आपसे कोई भी लेटेस्ट अपडेट है वो मिस ना हो। तो चलिए गाइस, बिना टाइम गंवाते हुए स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो आलोक राज जी ने कुछ वैकेंसीज के बारे में बताया है ट्वीट करके। तो इन्होंने कहा है कि NHM के कुछ पोस्ट का हमने शेड्यूल बनाया है, कल सुबह तक इस पर कमेंट करें। मतलब आलोक राज जी बहुत अच्छी पहल कर रहे हैं कि डायरेक्ट स्टूडेंट से कांटेक्ट कर रहे हैं। उन्होंने एक वीडियो में बात बोली थी कि योर एक्सपेक्टेशन आवर प्रायोरिटीज, मतलब आपकी आकांक्षाएं हमारी प्राथमिकता हैं। तो इस हिसाब से आलोक राज जी रिटायर्ड फौजी हैं तो बहुत अच्छा काम करेंगे RSSB के लिए और सभी विभाग के लिए। तो उनका तहे दिल से धन्यवाद, इस तरीके के वो मोटिवेट कर रहे हैं और एक मेंटोर की तरह काम कर रहे हैं। और अच्छा है कि डायरेक्ट कन्वर्सेशन स्टूडेंट से किया जाए, कैंडिडेट से किया जाए, तो जो एक्चुअल फैक्ट्स हैं वो सामने निकल के आते हैं। ठीक है, मैं यहाँ पर आपके कई सारे डाउट्स हैं वो क्लियर करूँगा। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, आप हमारा telegram group है Janhvi Nursing Classes, उसको ज्वाइन कर लें। वहाँ पर आपको ऑफिशियल पीडीएफ, पेपर की कटिंग, सारी चीज़ें उपलब्ध करवाई जाती हैं। नर्सिंग क्षेत्र में अपना काफ़ी बड़ा telegram group है, लगभग टू पॉइंट फाइव के के आसपास वहाँ पर फॉलोअर्स हैं, तो आप भी ज्वाइन कर सकते हो। साथ ही साथ आप हमें Janhvi Nursing Classes Instagram पे भी फॉलो कर लें, ताकि वहाँ आपको शॉर्ट वीडियो के माध्यम से, रील्स के माध्यम से आपको इन्फॉर्मेशन वो मिल सके time to time. Okay, so यहाँ पर देख लेते हैं आलोक राज जी ने क्या कहा है। और उन्होंने कहा है कि यह सभी संभावित पोस्ट हैं, वैकेंसीज हैं, अभी इनमें से कुछ भी कंफर्म्ड नहीं है। यहाँ पर अभी कुछ भी कंफर्म नहीं है, सिर्फ उन्होंने एक शेड्यूल बनाया है और आपसे उस पर आपका ओपिनियन जानने की कोशिश की है। हमने यह बनाकर NHM में भी भिजवाया है कमेंट्स के लिए, है ना, तो NHM भी भिजवाया है और आपके लिए यहाँ पे भी डाला है। तो NHM से क्या कमेंट्स आते हैं और आपके क्या कमेंट्स आते हैं, उसके बाद में इन पर जो भी है ऑब्जर्वेशन के बाद में जो भी डिसीजन लिया जाएगा वो आफ्टर कंक्लूजन, मतलब डिस्कशन के बाद में जो कंक्लूजन निकलेगा उसके बाद में यह डिसीजन लिया जाएगा। यदि आपके कोई ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्शन नहीं होंगे तो ये हमारे कैलेंडर में शामिल होंगे। ये ऑब्जर्वेशन नहीं है, ये ऑब्जेक्शन है, तो ध्यान रखिएगा। ओके, आ, उसके बाद में हम देख लेते हैं NHM vacant post information, जो आ, सर ने बहुत अच्छे तरीके से इसको आ, मतलब तैयार करवाया है। ओके, तो सबसे पहले यहाँ पर पोस्ट है, आ, सभी NHM की पोस्ट है, मेडिकल विभाग से रिलेटेड पोस्ट है सारी की सारी। ब्लॉक प्रोग्राम ऑफिसर जो बीपीओ होता है या बीपीएम जिसको बोलते हैं, टीएसपी के यहाँ पर 11 पोस्ट है, नॉन टीएसपी के 42 पोस्ट हैं, टोटल नंबर ऑफ पोस्ट है वो 53 है। सैलरी ऑनोरियम मतलब यहाँ सैलरी रहेगा, सैलरी यहाँ पर रहेगी वो 16,900 रहेगी। दोस्तों ये यहाँ पर कम दिखाई गई है तो आपको ऐसा नहीं है, मैं आपको क्लियर कर दूँ, ऐसा नहीं है कि ये पेमेंट आपको दिया जाएगा, क्योंकि मैं यहाँ पर इसको पहले क्लियर करूँगा उसके बाद में और बाकी की पोस्ट पर बात करूँगा। इसको क्लियर करने के लिए हम हमारे फील्ड पर चलते हैं, हमारी पोस्ट पर चलते हैं, जो कि है कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर और Nurse. ओके, तो यहाँ से आपका सैलरी का, आप आपके जो सी एस आर रूल 2022 हैं, कॉन्ट्रेक्चुअल हायरिंग रूल्स हैं, कॉन्ट्रेक्चुअल हायरिंग रूल्स हैं 2022 वाले, उनमें आप अपनी पोस्ट के हिसाब से देख लीजिएगा आपके वहाँ पर पेमेंट क्या है और आपको रियल में पेमेंट क्या मिल रही है। तो दो पोस्ट का मैं आपको बता सकता हूँ यहाँ पर, बाकी पोस्ट का तो देखो आप भी जानते हो, हमारा कोई काम नहीं पड़ता नर्सिंग वालों का। तो कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर की बात करते हैं तो यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ पोस्ट है टीएसपी से है वो 71 है, नॉन टीएसपी से हैं वो two thousand five hundred sixty three हैं। ओके, और टोटल नंबर ऑफ पोस्ट हो गई two thousand six hundred thirty four total number of post हैं वैकेंट। और यहाँ पर ऑनोरियम दिया है एटीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड, अठारह हज़ार नौ सौ रुपये, जो कि आप बिल्कुल भी ना घबराएं, बिल्कुल भी चिंतित ना हो, because यहाँ पर आपको पेमेंट रहेगा वो पच्चीस हज़ार मिलने वाला है, क्योंकि ये जो पेमेंट यहाँ पर शो किया है इन्होंने वो आपके सी एस आर रूल्स हैं, जो सी एस आर रूल्स हैं 2022 वाले, उसके आधार पर किया है। ओके, उसमें मेंशन है 18,900, because जो कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर इक्विवेलेंट माना है नर्सिंग ऑफिसर के, तो कॉन्ट्रेक्चुअल जो सर्विस रूल है उसमें नर्सिंग ऑफिसर का पे मैट्रिक्स बयालीस सौ रखा गया है, मतलब पे ग्रेड, और बयालीस सौ के आधार पर अट्ठारह हज़ार नौ सौ रखा गया है। लेकिन यहाँ पर जैसे CHO का अठारह हज़ार नौ सौ है, लेकिन जो पाँच हज़ार कितना बच रहा है, छः हज़ार सौ रुपये कुछ बच रहा है ना, आई थिंक, यस उन्नीस और यस छः हज़ार सौ रुपये। तो वो आपके जैसे सी एस आर रूल में कुछ अलग प्रोसेस से बताया कि ऐसे आपको मिल जाएगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। अभी जैसे राजस्थान में CHO हैं उनको पच्चीस हज़ार के हिसाब से सैलरी मिल रही है, डोंट वरी. कुछ बच्चे कमेंट्स कर रहे थे, ग्रुप वगैरह मैसेज कर रहे थे कि जो अभी डीवी चल रहा है जिस वैकेंसी का, उसमें तो नोटिफिकेशन में तो पच्चीस हज़ार लिखा हुआ था, लेकिन यहाँ पर अट्ठारह हज़ार नौ सौ क्यों है, तो आप बिल्कुल भी ना घबराएं, इसका भी नोटिफिकेशन आएगा जब वो पच्चीस हज़ार आएगा, और यदि पच्चीस नहीं आता है जब भी आपको पच्चीस हज़ार मिलने वाले हैं, तो don't worry इसके रिगार्डिंग। ओके, चलिए तो नेक्स्ट हम देख लेते हैं, पोस्ट वाइज चलते हैं। ये आपको सैलरी के लिए लेके गया था मैं वहाँ सीधा। सोशल वर्कर की है पोस्ट है, सोलह हज़ार नौ सौ पेमेंट रहेगा। और ये इनकी एग्जामिनेशन डेट दे रखी है दोस्तों, एक्सपेक्टेड है ना, टेंटेटिव डेट है ये, तो आप ध्यान रखें अपनी पोस्ट का टेंटेटिव डेट का। आ, जैसे और भी पोस्ट हैं, हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेटर की है सोलह हज़ार नौ सौ, सीनियर काउंसलर की है सोलह हज़ार नौ सौ, डाटा एंट्री ऑपरेटर की सैलरी रहेगी तेरह हज़ार एक सौ पचास, programme assistant junior programme assistant दस हज़ार, प्रोग्राम असिस्टेंट सोलह हज़ार नौ सौ, pharma assistant, female health worker A N M तेरह हज़ार एक सौ पचास। ये एक्सपेक्टेड नंबर ऑफ कैंडिडेट इतने फॉर्म आ सकते हैं, इन्होंने ये भी आ, आ, मतलब एक आंकड़ा लगाया है, अंदाज़ा लगाया है, एस्टिमेशन किया है कि भाई इतने फॉर्म आ सकते हैं। अभी हम मेन फोकस करेंगे वो आपके कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर CHO की पोस्ट पर और नर्स की पोस्ट पर करने वाले हैं। तो यहाँ पर मैंने आपको बताया सेवेंटी वन टी एस पी और दो हज़ार पाँच सौ तिरसठ है वो नॉन टी एस पी, total दो हज़ार छः सौ चौंतीस पोस्ट, अठारह हज़ार नौ सौ आपका पेमेंट। और यहाँ पर इन्होंने एस्टिमेशन लगाया कि भाई एक लाख बीस हज़ार फॉर्म है वो आ सकते हैं। ओके, और आपकी जो एक्सपेक्टेड डेट है एग्जाम की, टेंटेटिव डेट है वो छः जून दो हज़ार पच्चीस यहाँ बताई है, और नर्स की भी यहाँ पर छः जून दो हज़ार पच्चीस बताई है। तो दोस्तों आपको बड़ा झटका लग सकता है, हालांकि ऐसा नहीं है, ये अभी तक कुछ भी निश्चित नहीं है, ये एक संभावित एक जो परफॉर्मा है उन्होंने तैयार किया है, ये सब चेंज होगा क्योंकि सेम डेट में सेम एलिजिबल क्वालिफिकेशन वाले एग्जाम नहीं करा सकते हैं, हो, हो सकता है करा दें, लेकिन आ, फिर जो भी रहेगा वो देखा जाएगा, लेकिन अभी तक के लिए यही है। पब्लिक हेल्थ केयर नर्स भी है यहाँ पर, इसमें एक सौ दो पोस्ट हैं, अट्ठारह हज़ार नौ सौ। देखिए सभी जो नर्सिंग कैडर की जितनी पोस्ट हैं उनको सबको इक्विवेलेंट रखा है। नर्सिंग ट्रेनर के लिए ज़रूर है यहाँ पर पेमेंट ज़्यादा है, बाईस हज़ार एक सौ पचास रुपये है। तो सी एस आर रूल के अकॉर्डिंग है तो रियल में ज़्यादा होगा, क्योंकि आ, मेरा कोई नॉन भी नहीं है नर्सिंग ट्रेनर के पोस्ट पे, तो मैं उनसे बात करके आपको क्लियर करूं। साइकेट्रिक नर्स वही इक्विवेलेंट रखा है नर्सिंग ऑफिसर के, और नर्स को भी इक्विवेलेंट है, कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर इक्विवेलेंट है, पब्लिक हेल्थ केयर नर्स है वो भी इक्विवेलेंट है एन ओ के। ओके, और भी बहुत सारी पोस्टें हैं, रिहेबिलिटेटिव रिहेबिलिटेशन वर्कर है, फिजियोथेरेपिस्ट असिस्टेंट हैं, मेडिकल लैब टेक्नीशियन है, कंपाउंडर आयुर्वेद है, ऑडियोलॉजिस्ट है, बायोमेडिकल इंजीनियर है, sector health supervisor, sector health supervisor जिनको पीएचएस बोला जाता है उनको ग्यारह हज़ार दो सौ पेमेंट है। तो ये यहाँ पर आलोक राज जी ने बहुत अच्छी पहल की है कि इस तरीके से डायरेक्ट कन्वर्सेशन किया जाए कैंडिडेट से, ताकि जो चीज़ें हैं वो निकल के आए सामने। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, जैसे ही कोई अपडेट आता है इन वैकेंसी से संबंधित तो आपको सबसे पहले सबसे सटीक इन्फॉर्मेशन मिलेगी। आ, कभी कभी कभार क्या है वीडियो लेट हो जाता है because of less of timing. So I hope you get it all information and thanks for watching this video guys. फिर मिलेंगे किसी अच्छे इन्फॉर्मेटिव वीडियो में अपडेट्स के साथ में। Thank you guys.